हेलो इवरिवान गूड मॉर्णिंग कैसे हैं आप सभी फिर से एक नए व्लोग में आपका स्वागत है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अभी मॉर्णिंग का समय हो रहा है और देखे रोहन का बदमासी और अभी मैं चाय लेकर जा रहे हैं पीने के लिए बिल् करने के लिए और यहां पर इबरो बना रहे थी किसी और तो यह काम कर दिया था लोग और वैसे विरिया को यह काम बहुत मन लगता है अगर मैं फ्री भी होती हूं तो भी वही बनाती है और देखें कीतना करारा बना रहे एकदम अच्छा सी मतलब हो जाता है उससे कर लेती है वो और इसे मैं कंटेनर में स्टोर करके भी रख देती हूं इसलिए मैं हमेशा बनाती हूं फ्रेंड निमकी को और कभी कबार चाय वेगेरा के साथ घर में रहता है तो खा लेती हूं हम लोगों का मॉर्लिंग का हो गया है नास्ता वही चाय बनाई थी रिया और सब्जी खा रात का बचा वोक्स को में गरम कर दी थी चाय निमकी और सब्जी यही नास्ता हो गया और अभी मैं खाना बना रही हूं मटा डालू भी सब्जी दाल चावल रात में भी मैं मटा डाल तो फाइनली खाना वेगेरा तो बन गया है और अभी मेरे पास समय है आज मैं थोड़ा जल्दी खाना बना लेती तरण और अभी टाइम 12 बज रहा है तो मैं जा रही हो भी सिलाई करने के लिए क्योंकि सिलाई बहुत कम हो रहा है मेरा मैं जादा तर अभी ब्लोक्स में ध्य जान दे रही हूं यूटूब पर सिलाई बहुत कम हो जा रहा है मतलब कपड़ा जिस हिसाब से में ले रही हूं उतना में दे नहीं पा रही हूं समय से तो थोड़ा सब दिकत हो जाएगा फिर इसलिए मैं अभी फटक से काम कर खतम कर ली अपना और मुझे आज एक मैं यहाँ पर बटन रहे गा और ऐसमैं के ब्रीप से तससब बनाना है जाएयो यहां पर बटन रहेगा और इसमें लिउक्र श्रैगा रहे तो मैं इसको सेल के फिर आपसे मिलती हूँ फ्रेंड्स नायटी जो सेल रही थी मैं वह सील गया है उसको भेज rationale के लिए पर्फरोस में भेजती हूँ काज बटन करने के लिए जब तक बटन होने होने के लिए भेज दी और उस दिन जो मेहमान आये हुए थे जो मैं चिकन बनाए थी उस दिन वो नौतारी को वो चले गए थे यहीं पड़ोस में मेरी नियनद रहती है उनके घर गए हुए थे तो आज फिर वो आ रहे हैं तो इसलिए मैं जा रही हुए उनके लिए मटन और चावल बनाने के लिए तो चलिए आप बना लेती हुँ मटन और चावल उसके बाद मिलती हूं आपसे तो देखिए मैंने यहाँ पर साड़े साथ सो ग्राम मटन लिया है मैं इसको सारे मसाले डालकर मैगनेट करके छोड़ दोंगी थोड़ी देर के लिए मसाले वही मैं ल तब तक जब तक उधर कोईला जलेगा ये मेगनेट अच्छे से हो जाएगा और मेरे घर में ज्यादा तर चिकन ही बनता है उसके मेरे बच्चे को पसंद नहीं है तो उन लोगों के लिए मैं यहां पर अंडा का भुजिया भी बनाऊंगी तो इसलिए मैं मटन हमेसा नहीं ब तो नहरा बिल्कुल भी नहीं होने देना है मैं तुरंत मटन डाल देती हूँ जैसे प्याय डालती हूँ वैसे ही मटन भी डाल देती हूँ तो अब मैं इसको ढगडग कर भुनूँगी बहुत देर तक और इसको धीमी आच में ढगडग कर भुनने से अच्छे से पग भी जाता है और इसको ज्यादा तेज आंच में भुनने से जल जाता है तो इसको वैसे तो मैं बहुत कम ही मटन बनाती हूँ लेकिन जब भी बनाती हूँ तो ऐसे ही बनाती हूँ क्योंकि मेरे ममी ऐसे ही बनाती थी हमेसा तो इसलिए मैं ऐसे बनाती हूँ और इसमें पहले से का पेस्ट डाल दिया हुआ है मैं इसको सिल्बटे में अभी पीसकी रखी थी और अद्रक लशन का पेस्ट में पहले इसलिए डालती हूँ ताकि यह थोड़ा से जादा भूने और वाकी जो पाउडर वाले मसाले होते हैं उसको मैं पहले भी गरम करती हूँ उसके बाद पीस क्रीएर भिचे तो भूंते ही हो जाता है और एक आकेम तो भुणते ही हो जाता है लेकिन रही दो खृचा बाकी जो powder वाले मसाले होते हैं वो मैं डाल दे रही हूँ क्युआ कि मुझे चावल बनाना है इसलिए मैं थोड़ा सब मसाला जादा डाल रही है ताकि इसका ग्रेवी के साथ ही मैं सर्फ कर सकूँ दाल भी बनाई थी अभी इटीनर का मैं खाना बना रही थी इसलिए मैं डाल नहीं बनाती हूं लेकिन गेश्ट आ रहे हैं इसलिए मैं डाल भी बनाई हूं जही हूंद भूह अगằरा घ। अगरे सुदु 감ाति जब तक यह नहीं पकेगा और यहां पर मीट का मसाला यह पाउच आता है पाच रुपे का मैं इसको भी डाल देती हूँ साथ के साथ इसी टाप का चिकन मसाला भी आता है जब मैं चिकन बनाती हूँ तो उसमें वो डाल देती हूँ और यहाँ पर मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल दी लास्ट में अब इसको मैं नीचे रख दूंगी उतारके और यहाँ पर फिर उसके बाद मैं इंडिया गेट पासमती राइस है एक केजी का ये पाउज है मैं इसको बनाने जा रही हूँ इसी मतलब ये रात में मेरा डीनर का खाना बनेगा तो यहाँ पर एक केजी है मैं सारा बना दे रही हूँ सभी के लिए और ये चावल मैं मतलब कभी कबार ही बनाती हूँ या फिर फेस्टिबल होता है तो या कोई गेस्ट आए तो तभी मैं बनाती हूँ वैसे मैं नॉर्मल चावल बनाती हूँ जो 25 किलो का पाउच आता है तो चावल मेरा उधर पक रहा था और इधर मैं दोनों बच्चों के लिए अंडा फ्राइ कर र यहां पर दो अंडा लिया हूँ है दोनों खिली एक एक पीस और इसका मैं भुजिया बना दे रही हूँ तो वैसे तो मैं आमलेट भी बना सकती थी लेकिन एक-एक आमलेट में बहुत कम हो जाता है इसलिए मैं भुजिया बना दी ताकि उसमें प्याज टमाटर यह सब भी बन के रेडी हो गया था अब इसमें धनिया पत्ती डाल दी अब इसको दे दूंगी दोनों बच्चों को तो देखें मेरे चावल भी बन गया था और थोड़ासा में रोटी भी बनाई थी तो यहां पर दोनों बच्चों को ठोड़ा-थोड़ा करके दे रही हूँ खाने के और अभी सब मेहमाल लोग खाके चले गाय थे और यहां पर देखिया है मेरे हस्ब Convention के लिए फिरु दो सब एक की जगा फिर बैट के खा ली आते दे बाट यहां पर देखिए चावल और मर्तन और सलाद यही में बनाए थी लिए लिए थो आपर ठाहगा थे और दूर अधर मैं यही मोबाइल का टॉर्स से वर्तन धो लूंगी उधर का लाइट नहीं है किया हुआ बस पढ़ने के लिए दो बल्ब जलता है जब लाइट चल जाता है रात में तो दीन में तो वैसे कोई बात नहीं होता है क्योंकि आगन में वर्तन होती हूं मैं तो लाइट तो यह दीन में रात में ही थोड़ा प्राबलम हो जाता है जब लाइट चला जाता है तो तो वर्तन धोना ही होगा तो जार यह बर्तन धोने के लिए भी और मैं अभी ब्लोग कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगी क्योंकि कपड़ा भी बहुत जादा है मुझे सिलने के लिए और सपड़ा तो सिल्क देना ही होगा और ऐसे भी मैं कोसिस करूंगी कि मैं एक सूठी सिलू हर रोज और बाकी टाइम में ब्लॉगिंग करूं वैसे घर का भी काम होता है फ्रेंड और उपर से कभी कभार आवरो भी बनाना होता है मुझे मतलब पूरे दिन में मैं पाच्छे एवरो बनाई लेती हूं तो उसमें भी समझे कि एक दो घंटा चली जाता है पाच्छे एवरो बनाने में थोड़ा थोड़ा ही देर में आते हैं लोग लेकिन थोड़ा थोड़ा समय लगी जाता है थोड़ा बहुत गपसप करने में भी हो जाता है तो इसलिए समय का पता चलता है मेरा और ऊपर से छोटा सा दिन कर रहा हूं तो बिल्कुल जलोडी ही साम भी हो जाता है तो इसलिए ब्लॉग काटिन्यू नहीं हो पा रहा है दो दिन से मैं कोशिस कर रही हूं लेकिन होता ही निहीं है तो कोई बात नहीं ब कर दिन करेंगा ऐसे रेगुलर वीडियो आने लगेगा वैसे मैं कोसिस करूंगी अगर मेरा सिलाई करना नहीं होता तब तो मैं एक दिन में दो ब्लॉग कर लेती लेकिन थोड़ा सा सिलाई का मुझ पर प्रेसर होता है तो वैसे आप लोग समझ समझीएगा मेरा प्राब्लम तो वीडियो को मैं यह पर एंड कर देती हूं फ्रेंड अगर पसंद आया होगा तो प्लीज सस्क्राइब कर दीजेगा अगर आप इस चैनल में नए है तो सस्क्राइब कर लीजेगा फ्रेंड बस आज इतना ही फिर में मिलूंगी कल नए ब्लॉग में तब तक अपना ख्याल रखिएगा थांक यू